अच्छा ये बताईए शराब किसने पिये हैं कोई पीता है शराब दो पंक्तियां सुनाता हूं फिर मैं आपको इसमें बताऊँगा के जाम में क्या मिली वो बर्फ बदनाम हो गई जाम में जाम बोलते हैं शराब को जाम में क्या मिली वो बर्फ बदनाम हो गई और इससे पहले वो कुछ बोलती वो खुद शराब हो गई और जब आप अधूरे इश्क में पढ़ते हो न जब आपका इश्क मुकंबल नहीं होता तो आप शराब पीने लगते हो कि हर घूट में तेरी याद का किस्सा है जब आप पीते हो तो हर घूट में तेरी याद का किस्सा है अब ये शराब ये इस जिन्दगी का हिस्सा है नूर में इतना है जालिम महपत अगर नूर से होती तो ये खुदा दिल ना बनाता और जब उसने मना करा ना सच वदा मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा क्योंकि जुदा तो एक दिन ये सांसे भी हो जाती है तो मैं शिकायत महपत से ही क्यों रखूँ ए खुदा मेरी किस इसमत से चलती है ये जिन्दगी जैसा मुझे लगता है अगर बुद्धी से चलती तो बीरवल बाश्चा होता आज जब आप पहली बार किसी से प्यार में बढ़ते हो ये और जब वो कोई मना कर देता है आपसे मैं आपको बताता हूँ कि जब मैंने उस लड़की को बोला मैं तुम्हें प्यार करता हूँ उसने मना कर दिया तो एक चार साल बाद वो मुझे सीपी मिली को नॉट प्लेस एक चूड़ी वाले की दुगान पर तम मैंने लिखा था कि पूरी जिन्दगी तेरा हाथ चूने को तड़पते रहे और तुने दो मिनट न लगाए अपनी कलाई चूड़ी वाले को दे दी और मैंने उससे पूछा क्या करती है उसने का बीटे कर रहे हूँ मेरी पढ़ाई वही छूट गे थी और जब मैंने लिखा था कि सुना है बहुत पढ़ लिख गई हो सुना है बहुत पढ़ लिख गई हो मेरी आखे पढ़ के दिखाओ दो खुदा जान जाओ आज बी और आखरी की दो पंक्तियां ये सारी पंक्तियां मेरी खुद की हैं ये एक बर मैं एक पाटी में गया तो एक सक्ष फोटो खींच रहा था उस समय मैंने लिखा था कि फोटो खींचने वाले सक्ष एक तस्वीर खींचने वाले शक्स तकलीव भी खींचने मेरी इस तस्वीर के साथ कलाकार मालूँगा तुझे और कल रात सोते समय मैंने सारे दुख दीवार पर लिख दिये कल रात सोते समय मैंने सारे दुख दीवार पर लिख दिये फिर क्या था मैं सोता रहा और दीवार रोती रही और अन्त की दो पंक्तियां कि ए जिन्दगी तुझे जितने जख्म देने हैं अब दे दे मैंने भी एक मरहम बेचने वाले से दोस्ती कर लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी जहीं लोगों का